हिंदू धर्म में तुलसी पौधों का काफी महत्व माना जाता है ऐसी मन्यता है कि तुलसी के पौधे में स्रीहरी भगवान विश्नु मातलक्ष्मी के साथ स्वयम निवास करते है और यही कारण है कि हर गक्ति अपनी घर में तुलसी का एक पौधा जरूर लगाता है तुलसी के पौधों में मातलक्ष्मी के निवास करने से घर में नकारात्मक्ता दूर होती है और सकारात्मक शक्तियों का वास होता है हिंदु धर में तुलसी के पौधों और पत्तों का इतना महत्व है कि लोग प्रशाद में भी तुलसी पत्र डालते हैं और कहा यह भी जाता है कि अगर किसी इंसान की मृत्ति हो रही हो तब उसके मुख में गंगाजल के साथ अगर तुलसी का पत्ता डाल देया जा तो वह सिधा वैकुंट धाम को जाता है ऐसे में हर व्यक्ति को अपने घर में एक तुलसी का पौधा तो जरूर लगाना चाहिए लेकिन अगर तुलसी के पौधों में एक छोटा सा उपाई किया जाए तो लोग अपनी गरीबी को दूर कर सकते हैं और अपनी आर्थिक तंगी को मीटा सकते हैं जोटिशाचारी पंडिक चत्रुबनाचारी बताते हैं कि तुलसी के पौधों में माता लक्ष्मी का निरास होता है और एक छोटा उपाई किया जाए तो माता लक्ष्मी को प्रसन निकिया जा सकता है तुलसी के जड़में के हल्दी देने के बाद अगर तुलसी मुर्जा रही है तो उसका भाग्य बढ़ता है बागी के उन्नत्य होती है इसलिए हल्दी दिया जाता है तुलसी का पौधा देने के बाद उसको अगर जल देता है उसका पुजा करे उसका जो भी पुन फल होता है उसको ही प्राथ होता है अगर किसी को तुलसी का पुजा करने के बाद उसकी परिवार में ब्रदी होगी सब धन की ब्रदी होगी भागी की ब्रदी होगी उन्नत्य होगा इस अपार्ज होता है जोत्षा चार्ज ने बताया कि घर में तुलसी का पौधा लगाएं और उसकी जड़ में एक चुटकी हल्दी जरू टाले ऐसा करने से तुलसी का पौधा तो हरा भरा होता ही है उसकी पत्तियों में भी चमका जाती है उन्ने बताया कि अगर आपके घर में लगा हुआ तुलसी का पौधा मुर्जा रहा है तो एक चुटकी हल्दी डालने से वह स्वस्थ हो जाए जाए इसके साथ ही अगर तुलसी की जड़ में आटे का दीपक बना कर उसमें घी का दिया जलाएं और दिया जलाने से पहले हल तुलसी के पौधों के पास एक मात्र छोटा सा उपाई कर आप उसे दूर कर सकते हैं लोकलेटीन के लिए बुलशन कश्यप की रिपोर्ट